दोस्तों, अगर आप Ezeepay रिटेलर हैं और आपको बिजनेस लोन की रिक्वायरमेंट है तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आप यहाँ तीन लाख तक की लोन ले सकते हैं इंस्टेंट के इंस्टेंट Ezeepay के तरफ से। तो चलिए दोस्तों, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आप Ezeepay छोड़ करके कोई भी स्पाइस मनी या फिर रेपी पे या फिर पे नियर बाय जो भी एपीएस कंपनी को यूज़ कर रहे हैं, अभी तक आपको कोई भी बिजनेस लोन नहीं मिला है। अगर आपको बिजनेस लोन की रिक्वायरमेंट है तो शुरू से अंत तक इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। अगर जितने भी एपीएस चालक हैं, यानी कि एपीएस चलाने वाले हैं और उनको लोन की रिक्वायरमेंट है तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आप Ezeepay आईडी फ्री में हमसे ले सकते हैं और आप लोन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। और जितने भी सर्विसेज आपको Ezeepay के अंदर मिल जाते हैं, कोई दूसरे एपीएस कंपनी के अंदर इतना सर्विस नहीं मिलते हैं। और यहाँ जितने भी सर्विस को यूज़ करेंगे, अपने कस्टमर को प्रोवाइड करेंगे, उतनी आपकी अर्निंग यहाँ ज़्यादा बढ़ने वाली है। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल हम यहाँ बात करने वाले हैं आप यहाँ Ezeepay के अंदर बिजनेस लोन तीन लाख तक कैसे ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन ऑप्शन मिल सके। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों, यहाँ आपको एक ऑप्शन मिल जाते हैं वॉलेट अवेलेबल बैलेंस जो दिख रहा है आपको, उसे थोड़ा सा सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ वॉलेट कार्ड का ऑप्शन आते हैं। थोड़ा सा फिर से सिलेक्ट करते हैं तो अर्निंग का ऑप्शन आते हैं। यहाँ आपको ऑप्शन मिल जाते हैं बिजनेस लोन। अगर आप यहाँ बिजनेस लोन लेना चाहते हैं तीन लाख रुपए तक, तो यहाँ आपको अप्लाई नाउ के ऊपर क्लिक करना होता है, ठीक है। तो चलिए जानते हैं इसका क्या कंडीशन है, कैसे ये लोन प्रोवाइड करते हैं, आपका सिविल स्कोर कितना होना चाहिए, तभी आपको यहाँ बिजनेस लोन मिलने वाले हैं। तो यहाँ भी देख सकते हैं अप्लाई नाउ का बटन जो आपको दिख रहा है, इस पर हमें क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ हमें एक एप्लीकेशन के ऊपर रिडायरेक्ट कर दे रहा है। तो यहाँ भी देख सकते हैं इसका हम यहाँ अबाउट में आ जाते हैं और यहाँ भी देख सकते हैं क्या इसका कंडीशन दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ आप पढ़ सकते हैं, आपको अप्लाई करते ही इंस्टेंट कैश लोन मिल जाते हैं, बीस लाख तक का लोन आप ले सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ देख सकते हैं पर्सनल लोन, कैश लोन और बहुत सारे फीचर्स, बेनिफिट्स वगैरह और बहुत सारा है। लेकिन यहाँ आपको लोन अमाउंट जो है अप टू बीस लाख तक की मिल जाती है। इंटरेस्ट रेट जो है बहुत ही कम आपका लगने वाला है, देख सकते हैं यहाँ आप देख सकते हैं इंटरेस्ट रेट जो है स्टार्टिंग आपको 9.9% लगेंगे, माइनस आपको 45% ये लगेंगे। उसके बाद यहाँ लोन रिटर्न्स का है थ्री टू सेवेंटी टू मंथ के लिए आप यहाँ लोन रिटर्न ले सकते हैं, दे सकते हैं उसे, ठीक है। और 100% डिजिटल प्रोसेस है, instant money transfer in bank account है, ठीक है। मिनिमम हाउस होल्ड इनकम जो है आपको तीन लाख रुपए मिल जाते हैं। नो सिक्योरिटी डिपॉजिट बहुत ही अच्छी है। अगर आप यहाँ से पैसे लेते हैं लोन तो यहाँ पचास हज़ार का अगर लेते हैं तो रिटर्न आपको बारह महीने में करना पड़ता है। इंटरेस्ट रेट ट्वेंटी टू परसेंट आपको लगने वाला है, ठीक है। उसके बाद एमआई जो है आपका छियालीस सौ अस्सी रुपये लगेंगे और यहाँ प्रोसेसिंग फ़ीस आपको लग जाते हैं जीएसटी के साथ चौदह सौ पचहत्तर रुपये और यहाँ आपको अमाउंट जो मिलने वाला है अड़तालीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस रुपये, ठीक है। और टोटल अमाउंट पेबल करना है आपको छियालीस सौ अस्सी इंटू ट्वेल्थ मंथ के लिए आपको यहाँ पैसे टोटल जो आप पचास हज़ार लेते हैं उसका आपको इंटरेस्ट के साथ पैसे वापस करना पड़ेगा छप्पन हज़ार एक सौ साठ रुपये। तो गाइस बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही कम इंटरेस्ट रेट में आपको लोन मिल रहे हैं। तो अभी जाइए और Ezeepay के अंदर जा कर के यहाँ आप अपना अप्लाई कर लीजिए लोन, अगर आपको लोन की रिक्वायरमेंट है तो। चलिए दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक और एक कमेंट कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गाइस धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।